नई कथा और भजन के लिए कथा भक्ती चैनल को सब्सक्राइब करें साथ ही घंडी के बटन को ज़रूर दबाएं ताकि भक्ती आप से और आप भक्ती से सदे जुड़े रहें आज आप से बहुत महत्पूर चीज कहना चाहता हूँ कि सिर्फ एक काम करना तुम शुरू करो बाकी काम तुम्हारी जिंदगी के मैं करूँगा चाहे भौतिक जगत के तुम्हारी आकाम चाहे हो, चाहे आध्यात में दृष्ट से तुम परम आनंद को पाना चाहते हो, दोनों दिशाओं में तुम सिर्फ एक काम करो, मैं 99% काम तुम्हारा करूँगा, और 100% यम यम चिंते दे कामम तम तम प्रापनो जिन शितम, जैसा ज तुम्हारी जिन्दगी में होता चाहेगा, जहां जहां चाहोगे, वहां वहां तुम पहुचोगे, ये मैं सिर्फ आशीश नहीं देता हूँ, मैं तुम्हें इसका वचन देता हूँ, इसका मैं तुम्हारे जीवन में 100% आउतरन कराना चाहता हूँ, और ये काम आपको क्य देना चाहता हूँ, ये आप समझेजी, सिर्फ तीन काम दूँगा, और तीनों कामों के लिए आपको अलग से कुछ नहीं करना पुड़ेगा, सिर्फ पहले काम के लिए अलग से कुछ करना पुड़ेगा, आज अभी पहले काम की बात कर रहा हूँ, से इस दोनों कामों को बा आधे गंटे के लिए डाई टु दे हो जाओ जैसे तुम हो ही नहीं यानि चौबीस घंटे में आधे गंटे के लिए आँख बंद करके बैठ जाओ सिर्फ तुम आँख बंद करके बैठो बागी काम मैं करा लूगा बैठ जाओ सब कुछ छोड़के आधे गंटे के लिए तुम ये काम क्यों नहीं कर सकते हो दो घंटे गप मार लोगे दो घंटे विर्थ की जगों पर चले जाओगे दो घंटे क्या दिन दिन भर विर्थ में गमा दोगे आप देखें जितना काम आप 24 घंटे में करते हैं उन में से 90% काम तुम्हारे व्यर्थ के हैं किसी काम के नहीं उनको ना करो तो भी कोई काम फरक नहीं पड़ेगा तुम्हारी जिंदगी में बलकि वो तुम्हारे जिंदगी में उपद्रों ही पाइदा करते हैं जो काम तुम करते हो तो आदे घंडे स्थिद्गुरु के नाम पर अपने जीवन के नाम पर परमानंद के नाम पर परमात्मा के नाम पर नहीं दे सकते हो तो फिर तुम मुफ तुमें इस अर्ष्टित्यों की सबसे बड़ी संबदा पाना चाहते हो तुम पाना चाहते हो आत्मसाक्षात्कार तुम पाना चाहते हो परमानंद तुम पाना चाहते हो परमात्मा इस बाजार में निकल जाओ, कोई भी चीज तुम्हें लेने हो, उसके लिए कोई न कोई कीमत तुम्हें देनी पड़ेगी और जिन्दगी की अस्तित्यु की सबसे बड़ी संपता को पाना चाहते हो उसके लिए तुम क्या दाउं पर लगाने को तैयार हो बिनना कुछ दिये, छोटी भी चीज नहीं मिलती, एक सुई भी नहीं मिलती याजार नो, और इतनी बड़ी चीज तुम पाना चाहते हो, इस जिन्दगी की सबसे बड़ी संपता तुम पाना चाहते हो अपने से पूछो उसके लिए तुम क्या दाउं पर लगाने को तैयार हो मैं एक छोटी सी चीज कहता हूँ सिर्फ आधे घंटे का समय आँख बंद करके बैठ चाओ ये पहली शर्त और दो चीजें ऐसी बताऊंगा जिनमें कुछ करना नहीं है जिनके लिए बैठना भी नहीं है एक मिनट भी सिर्फ उन चीजों का ध्यान रखना है तो संचेप में समझो ये पहली चीज जो बताई एक समय निरधारित कर लो और उस समय आधे घंटे आँख बंद करके बैठ चो तुम तमाम सारी काम जो धर्म के नाम पर ध्यात्म के नाम पर सद्गुरु के नाम पर पूजा पाठ के नाम पर करते हो मैं कहता हूं उनसे भी मैं तुम्हें मुक्त करता हूं उनकी सारी जिम्मेदारी मेरी आप डरोगे कि कैसे मैं इतना दिन से कर रहा हूं छोड़ दू मैं कहता हूं तुम उनको मेरे भरोसे छोड़ दो आपको उनका कोई पाप नहीं लगेगा छोड़नेगा उनका जिम्मधारी मैं मेरे गुरु प्रंपरा के सारे गुरु उनका जिम्मधारी ले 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 लेते हू मैं तुमको नीट एंड क्लीन करना चाहता हूं, बोजों से मुक्त करना चाहता हूं, तमाम सारे उपद्रों, तमाम सारा कचरा जो तुमने खोपड़ी पर एकठा कर रखा है, उन सारे कचरों की गटरी चाहता हूं तुम फेक दो, और उनको आज फेकने का संकल्ब लो आधे गंटे के लिए आख बंद करके बैठ जाओ, और इसके संबंद में ही एक महत पुन बात कहता हूं, कि आधे गंटे का बैठना भी कुछ दिन की बात है, अगर जादा ने तुम साल भर बैठ लो, कुछ लोग काम तो छे महिने में भी कर दूँगा, लेकिन साल भर तुम बैठने का संकल्प ले लो, तो साल भर के बाद इस बैठने की जंजट से भी आपको मुक्त कर दूँगा,